इतना मज़ा आ रहा है ना, मैं आपको क्या बताऊँ, दिल कर ही नहीं रहा कि मैं अपने बालों से हाथों को हटाऊं। इस तरह लग रहा है कि जैसे आ, मैं ना मक्खन में अपने आ, जो फिंगर्स है ना उनको मक्खन में घुमा रही हूँ। इतना अच्छा लग रहा है, इतने मेरे सॉफ्ट हो गए हैं बाल, सिल्की स्मूथ और शाइनी। मैं नेचुरल लाइट में खड़ी हूँ, कोई भी आर्टिफिशियल लाइट I mean कि जो भी लाइट हम यूज़ करते हैं कुछ भी मेरे सामने नहीं है, नेचुरल लाइट है और बाहर बादल हुए हैं, धूप भी बिल्कुल नहीं है, तब भी आप देख सकते हैं कि मेरे जो Hair है वो किस तरीके से सिल्की शाइनी स्मूथ है। आपको रिजल्ट दिख रहा होगा। हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है Makeup by kudrat में और मैं हूं आपकी दोस्त कुदरत कौर। तो आज गाइस मैं आपके लिए एक अमेजिंग वंडरफुल, जितना भी मैं कुछ कहूँ ना इस पैक के बारे में उतना ही कम है। अगर आपके जो Hair है वो रफ है, Frizzy है, टूट रहे हैं, स्प्लिट एंड्स हैं, I mean ऐसी कोई भी आपको प्रॉब्लम है, अगर आप अपने बालों को ग्रो करना चाहते हैं, चाहते हैं कि लेंथ जो है वो बढ़ जाए, लॉन्ग हो जाए, तो ये वाला Hair mask जो मैं आपको बताने वाली हूँ ना, आप खुद ही मेरे को नीचे कमेंट आकर करेंगे। तो जैसे आप पहले देख चुके हैं मेरी क्लिप में मेरे Hair को आप अभी भी देख सकते हैं। जैसे मैंने पहले बताया कि कुछ भी आ, कोई भी लाइट वगैरह मेरे सामने नहीं है, इतने सॉफ्ट है ना, मतलब मखमल नहीं होता जैसे, इस तरीके से मेरे Hair हो गए हैं। तो I am very happy guys. खैर हैप्पी तो मैं पहले भी थी क्योंकि इस पैक को मैं पहले भी तीन चार बार जो है वो मैं यूज़ कर चुकी हूँ। तो लेकिन आज मैंने वीडियो के पर्पस ये जो पैक है मैंने लगाया है आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए, क्योंकि कोई भी चीज़ जब मैं आपको बताती हूँ स्किन के लिए, Hair के लिए, उसको पहले मैं यूज़ करती हूँ कुछ टाइम के लिए, अगर उसके अच्छे रिजल्ट होते हैं तभी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो अभी मुझे कुछ ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है, तो आप देख सकते हैं मेरे बालों से ही आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, मेरी वीडियो को शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप पहली बार आए हैं। तो चलो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं हमें किस तरह का फेस पैक लगाना है और कैसे लगाना है।
तो वो एक प्रोडक्ट ही है जो आपको यूज़ करना है, वो है Mayonesse. Mayonesse आपको पता है सैंडविच में यूज़ होती है, सैलड के लिए यूज़ होती है। तो एक ही प्रोडक्ट है जिसमें आपको सारे ही प्रोटीन्स जो है, मिनरल्स जो हैं, जो आपके बालों के लिए चाहिए होते हैं, वो सभी आपको यहाँ पर मिलेंगे, इस Mayonesse में मिलेंगे। एग्स होते हैं, ऑयल्स होते हैं और इसमें जो विनेगर है वो भी होता है, जो बालों की हेल्थ के लिए सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत ही अच्छे हैं। लेकिन आपको कोशिश करनी है जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स होना वही आप Mayonesse यूज़ करें, क्योंकि कुछ Mayonesse ऐसी होती हैं जिसमें काफ़ी सारे हर्ब्स वगैरह यूज़ किए जाते हैं। अगर कोशिश करें कि वो वाला ना लें, क्योंकि ज़्यादा नहीं तो आपको स्मेली फील होगा। तो इस तरीके से आपको Mayonesse लेना है, इसमें कुछ भी मिक्स नहीं करना है। एक ट्रीटमेंट की तरह आपको इसे लगाना है, रूट टू एंड तक आपको इसे लगाना है। उसके बाद आपको हल्के हल्के हाथों से जो है वो मसाज कर लेनी है। मैंने इसी तरीके से लगाया था। आप आप छोटे छोटे स्ट्रैंड्स भी ले सकते हैं। Mayonesse है जो मैं यूज़ कर चुकी हूँ तो ख़त्म हो गई थी। आ, तो उसके बाद इस तरीके से हल्की हल्की आपको मसाज करनी है। मैंने थोड़े थोड़े क्लिप कट कर दिए हैं और थोड़ा फास्ट भी कर दिया है क्योंकि वेस्ट टाइम करने का कोई फ़ायदा नहीं है लंबी वीडियो लेकर जाने का। उसके बाद मैंने बन बना लिया और एक फॉइल के साथ इसको मैंने इस तरीके से कवर कर लिया था ताकि जो भी मॉइस्चर हो वो अंदर तक ही रहे। इसके बाद इस पैक को आपको वन आवर के लिए अपने बालों में रखना है। तो आप देख सकते हैं आफ्टर वन आवर इस तरह के कुछ लगेंगे आपके Hair, आप देख सकते हैं। तो ये आपके बालों बालों को प्रॉपर मॉइस्चर कर देगा, सिल्की स्मूथ बना देगा। तो इसको मैं अब वॉश कर लूँगी क्योंकि वन आवर हो चुका है। उसके बाद मैं आपको रिज़ल्ट दिखाती हूँ। तो ये है फाइनल रिज़ल्ट गाइस। बता तो मैं पहले ही चुकी हूँ तो कोई फ़ायदा नहीं है बार बार रिपीट करने का। तो आप इस पैक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस जो है वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। जैसे मैं खुश हूँ, I know कि आप भी बहुत खुश हो जाएंगे इस पैक को लगाने के बाद। तो गाइज़ अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो कर दीजिएगा share, like and subscribe to my channel. Bye bye, see you in my next video.
घूमिया तू कर नी पटोला बन के, रेहा कर बिल्लो नी तू बन ठन।
Until then, love you all, take care, stay at home, stay safe, stay healthy.
घूमिया तू कर।